महाराज जी राधे राधे।
बोलो राधे राधे, जय श्रीमन नारायण।
राधे राधे, जय श्रीमन नारायण। आ, महाराज जी, आ, मैं आ, मार्च में भी आया था होली में, और अभी भी अभी फैमिली को लेके आए हैं। आ, सभी फैमिली बैठी है मेरी यहाँ पे। आ, प्रश्न ऐसा था महाराज जी कि मैं पूरे मंदिर घुमा, गोकुल में भी गया, निधिवन में भी गया, यहाँ पे भी गया, और खाना तो मैं रोज़ यही खाता हूँ सुबह शाम का, और रहना भी हमारा यहीं पे है। प्रश्न ये था गुरु जी कि, अ, जैसे आश्रम में सब कुछ फ्री मिल रहा है, तो निधिवन में भी गया सर, वही वहाँ पे भी पैसे का ही मामला दिखा, आ, गोकुल में भी वही दिखा, और बांके बिहारी जी में वैसा कुछ नहीं था, दर्शन करो और निकल जाओ। लेकिन बहुत से ऐसे मंदिर है जहाँ पे, आ, पैसे दे के ही कोई चीज़ें मिलती है। जैसे अभी निधिवन देख के आया मैं, तो, आ, राधा रानी के जो मंदिर है वहाँ पे, जहाँ पे, आ, शयन करते हैं भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी जी, वहाँ पे, आ, जो वहाँ से मिलता है अपने को कुछ, जो कुछ भी रहता है ना, मतलब सामान, उनका श्रृंगार, तो उसके लिए पैसे देने पड़ते हैं। ऐसा क्यों?
अब गौरी गोपाल में तो सब फ्री मिल रहा है कि नहीं?
सभी, सभी फ्री मिल रहा है,
तो फिर यहाँ क्या मिल रहा है उसकी गारंटी मेरी है, उसकी जिम्मेदारी मेरी है। कहाँ क्या मिल रहा है उसकी जिम्मेदारी मेरी नहीं है। यहाँ कैसी व्यवस्थाएं हैं उसका जिम्मेदार मैं हूँ, उसको बेहतर बनाना, उसको ठीक करना। लोग क्या कर रहे हैं उसका आप और हम कैसे किसी को कुछ कहें।
लेकिन आ, हम तो आपको ही चमत्कार मानते हैं इस जन्म में, तो आप इसको सुधार सकते हैं।
हम अपने को सुधार सकते हैं बेटा, हम दूसरों को नहीं सुधार सकते। हम अपने को ठीक कर सकते हैं, दूसरों को समझा सकते हैं, बाकी आपका दूसरों पे कोई जोर नहीं चलता, चलता है
धन्यवाद। नहीं, बिल्कुल नहीं,
फिर। इसलिए मैं अपनी जगह कैसा हूँ मैं अपने को देखता हूँ। लोग क्या कर रहे हैं, लोग कैसे हैं, लोग, लोगों के बारे में कुछ नहीं। मैं अपनी गौरी गोपाल में आपको फ्री में भरपेट भोजन मिल रहा है, गौरी गोपाल में बच्चों को शिक्षा फ्री में मिल रही है, माताओं को रहना फ्री है। जो यहाँ है वो देखिए, और यहाँ की चीज़ें देख करके बाकी चीज़ों से अपन इसको तुलनात्मक दृष्टि कर सकते हैं। बाकी वहाँ वो चीज़ें लाते होंगे पैसों से तो पैसे लेते हैं, फ्री में तो नहीं मिलती ना वो चीज़ें जो वो देते हैं आपको।
नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं
आपको जो चीज़ वो देते हैं वो कितने रुपए की होती है
सर, उसका तो अंदाज़ा नहीं लगा सकते। एक तो उसको लाखों में भी गिन सकते हैं और या फिर दस रुपए में,
भाई? पाँच दस रुपए की चीज़ें तो दस रुपये बीस रुपए की तो होती ही होंगी, तो, तो उसका कुछ मूल्य यदि लेते होंगे तो वो क्या बुरा है भाई।
वही।
फ्री में आप हर चीज़ क्यों चाहते हैं? आपकी आदतें भी तो बिगड़ रही हैं, हर चीज़ आपको फ्री में चाहिए, क्यों चाहिए? कुछ चीज़ों का मूल्य चुका के लीजिए ना।
आपको चूड़ी यदि वो दे रहे हैं, वहाँ से सिंगार दे रहे हैं, कुमकुम भी दे रहे हैं, तो वो कुमकुम भी तो बाजार में फ्री में नहीं मिलती ना।
यदि अगर किसी के पास में से अब नहीं है वो कुछ देने के लिए उसको चाहिए तो क्या करे?
तो वो, वो क्यों चाहिए? प्रणाम करो, वहाँ की माटी माथे से लगाओ, उसी का पुण्य है। वस्तुओं की डिमांड यदि आपकी है, आप बाजार में सोना लेने जाओगे तो ऐसा तो नहीं है कि भाई मेरे पास पैसा नहीं है, मुझे एक तोला सोना दे दे यार, फ्री में दे दे, सबको तो पैसे से देता है, हमें ऐसे हमारे पैसे नहीं दे दे, दे देगा दुकानदार।
नहीं।
फिर इसलिए आप लोग ना थोड़ा आप लोग भी समझो इन बातों को कि बाजार में हर चीज़ फ्री में क्यों चाहिए लोगों को। कहीं कोई यदि मूल्य ले रहा है उस चीज़ का तो आप नेगेटिव ही क्यों सोचते हैं? पॉजिटिविटी भी तो हो सकती है। एक ये पहलू भी तो है कि वो चीज़ें पैसे में आती हैं। दो चूड़ी बाजार में खरीदने जाओगे तो फ्री में ना मिलेगी, एक को फ्री में दे देगा, पर उसके पैसे लगते हैं ना बेटा।
बिल्कुल।
तो आपने, आपने कितने दिए उस चीज़ के?
मेरी मम्मी ने तो पाँच सौ रुपये दिए थे, उसमें उसको श्रृंगार मिल गया, बस यही।
तो वो आप की श्रद्धा से आपने कितने दिए? वो आपकी पाँच सौ ही मांगे थे क्या?
मांगे नहीं थे, जो अपनी श्रद्धा से थे वो दिए थे, लेकिन नहीं।
हाँ, तो जो वहाँ, जो वहाँ दस रुपये देता होगा ना, उसको भी तो वो चीज़ें मिलती होंगी।
हाँ, उसको भी वो चीज़ें मिलती है, लेकिन मेरा यही कहना था कि अगर किसी के पास ना हो तो उसे चाहिए तो क्या करे, बस यही, उसके ऊपर कुछ नहीं।
हाँ, ना हो तो वो मांगे, तो वो यदि उनके अंदर दया है, करुणा है, तो वो दे देंगे, बिल्कुल देंगे।
यही सवाल था, बस कुछ नहीं।
लेकिन वो चीज़ यदि पाँच रुपए की है, दस रुपए की है, और आप उसका दस रुपए मूल्य दे रहे हैं, वो मांग तो रहे नहीं कि आप हमें दो, वो तो आपकी श्रद्धा है कि दस रुपये दो, बीस रुपये दो, पचास रुपये दो। इसलिए हर चीज़ को एक पॉजिटिव वे पे भी हम ले जाकर देखें, ठीक है।
ठीक है।
आज संसार में आप घर से बाहर निकलिए तो कोई चीज़ फ्री में नहीं मिलती, मिलती है
नहीं।
फिर तो इसलिए हमें यदि किसी चीज़ का मूल्य देना पड़े तो उसको परेशान नहीं होना चाहिए।
ठीक है। राधे राधे गुरु जी।
राधे राधे।